Let's start question number seven from exercise 2.3 fractions. So इसमें क्या गिवन है that the Priyanka has 24 apples. Priyanka के पास कितने एप्पल्स हैं? 24 एप्पल्स हैं। Three upon four of these are found to be rotten और जो थ्री अपॉन फाइव पार्ट है इसका वो क्या हो गया? ख़राब हो गया है, सड़ गया है। Find the number of rotten apples. आपको जितने ख़राब हो गए, रोटन एप्पल्स हो गए, उनका नंबर फाइंड करना है। अब आप टोटल इतना है, इतना पार्ट उसका रोटन हो गया है, तो कितना मतलब कितने नंबर्स हैं, तो it means three fourth of twenty four. तो हम ये वर्ड प्रॉब्लम है ना, तो इसको वर्ड्स में ही लिखते हैं। Total number of apples Priyanka has is equal to twenty four. Apples found to be rotten, कितने रोटन हो गए, is equal to three upon four of twenty four. So number of apples found to be rotten, तो क्या निकालेंगे, three upon four into of की जगह into twenty four. All right, यहाँ तक आपको समझ में आ गया होगा। अब क्या है, फोर वन ज़ा फोर, फोर सिक्स आर twenty four, six three ज़ार एटीन। सो एटीन एप्पल्स थे जो रोटन हो गए, ठीक है। सो आंसर हम कंप्लीट लिखेंगे। बोला है ना find the number of rotten apples, so number of apples are six eighteen which are rotten, जो कि रोटन हो गए थे, या फिर विच आर फाउंड रोटन, ठीक है। So this is the answer. Let's do question number 8. A rectangular park is 21 whole three upon seven meter long and 12 whole three upon five meter wide. तो क्या गिवन है, एक रेक्टेंगुलर पार्क है। रेक्टेंगुलर पार्क में क्या होता है, रेक्टेंगल में क्या होता है, आमने सामने की जो लाइंस होती हैं उनकी जो लेंथ होती है वो इक्वल होती है। तो इसका जो मेजरमेंट गिवन है, जो लेंथ है, जो लॉन्ग है, वो है twenty one whole three upon seven metre and twelve whole three upon five metre wide है। So what is the area of the park. आपको इस रेक्टेंगल का ये जो एरिया है जो इसने कवर किया है वो आपको फाइंड करना है, ठीक है। सो सॉल्यूशन स्टार्ट करते हैं। The length of rectangular park is twenty one whole three upon seven metre. इसको हम इम्प्रॉपर फ्रैक्शन में कन्वर्ट करेंगे। सो ट्वेंटी वन को सेवन से मल्टीप्लाई करेंगे, सेवन वन ज़ा सेवन, सेवन टू ज़ा fourteen. So one forty seven plus three, one fifty upon seven metre. ये क्या हो गई, इसकी लेंथ हो गई। And the width of park is equal to twelve whole three upon five metre. इसको भी हम कन्वर्ट करेंगे, ट्वेल्व फाइव ज़ार sixty plus three, sixty three upon five metre. अब हमें क्या फाइंड करना है, area of the park. Area of the park, rectangle का एरिया क्या होता है, लेंथ इनटू ब्रेड्थ। ठीक है, इसमें वैल्यू पुट करते हैं। लेंथ है one fifty upon seven into breadth is sixty three upon five. तो ये अब ये सिंपल बन गया जो आपने अभी तक फ्रैक्शन सीखे हैं। सो सेवन वन ज़ा सेवन, सेवन नाइन ज़ा सिक्सटी थ्री, फाइव वन ज़ा फाइव, फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन, एक ज़ीरो बच गई, नाइन थ्री ज़ा ट्वेंटी सेवन, एक ज़ीरो, सो टू सेवेंटी। अब ये क्या था, मीटर में था, ये भी मीटर में था, तो मीटर मीटर मल्टीप्लाई होके आ गया मीटर स्क्वायर। सो एरिया हमेशा स्क्वायर में आता है, तो ये मीटर में था तो हमने लिख दिया metre square. So answer is area of rectangular field is, park है ना तो आप पार्क लिखिएगा, is two seventy metre square. ठीक है, so this is a question number eight. Let's do question number nine. So क्या गिवन है, apples are sold at rupees fifteen whole three upon four per K G. It means जो एप्पल थे वो बेचे गए, एक के जी का प्राइस था fifteen whole three upon four rupees. Find the cost of three whole one upon two K G of apples. तो आपको मतलब six, six and half K G apples का प्राइस फाइंड करना है। देखो हम छोटी क्लासेस में क्या करते थे, अगर वन के जी एप्पल्स है उसकी कॉस्ट टेन रुपीज़ है, तो टू के जी एप्पल्स जो होगी उसकी कॉस्ट क्या होगी, two into ten. Similarly one K G का प्राइस गिवन है तो इतनी के जी के एप्पल्स का आपको प्राइस फाइंड करना है। सो सॉल्यूशन, पहले तो कॉस्ट लिखेंगे। कॉस्ट क्या है, rupees fifteen whole three upon four per K G. अब इसको इम्प्रॉपर में कन्वर्ट करेंगे। इम्प्रॉपर में क्या है, fifteen four ज़ार sixty plus three sixty three upon four K G per K G, है ना। तो ये तो हमारी कॉस्ट होगी, प्राइस हो गया ये। अब क्या बता रहे हैं कि कॉस्ट बतानी है इतने के जी एप्पल्स की। So cost Of six whole one upon two K G. तो ये क्या हो जाएगा, इट मीन्स इसको इससे मल्टीप्लाई कर देंगे, है ना, तभी तो हमारी कॉस्ट फाइंड हो जाएगी। So six whole one upon two into sixty three upon four. अब इसको कन्वर्ट करते हैं, सिक्स टू ज़ा twelve plus one thirteen upon two into sixty three upon four. अब हम क्या देख रहे हैं कि इसमें तो कुछ भी नहीं कट रहा है न्यूमरेटर डिनोमिनेटर में, it mean numerator numerator multiply कर देंगे और डिनोमिनेटर डिनोमिनेटर। सो न्यूमरेटर में है sixty three into thirteen, three three ज़ा नाइन, सिक्स थ्री ज़ा एटीन, थ्री वन ज़ा थ्री, सिक्स वन ज़ा six, so nine, eight plus three eleven, eight ना सिक्स सेवन एट, एट वन नाइन है ना, एट हंड्रेड एंड नाइनटीन आ गया, अपॉन फोर टू ज़ार एट। अब ये कट नहीं रहे थे तो हम इसको डिवाइड करेंगे एट के टेबल से, एट वन ज़ार एट, ज़ीरो, वन नीचे आया। अब वन तो एट से स्मॉल है ना, तो एक और नीचे लाना पड़ेगा, तो हम यहाँ पे एट को ज़ीरो से मल्टीप्लाई कर देंगे, तो ज़ीरो से मल्टीप्लाई करके आएगा ज़ीरो, माइनस करके आया वन। अब नाइन को नीचे ले लेते हैं, एट टू ज़ार सिक्सटीन, रिमाइंडर आ गया थ्री। तो मिक्स फ्रैक्शन क्या बनेगा, एट, रिमाइंडर है थ्री और क्वोशेंट है वन हंड्रेड एंड टू। तो ये क्या है, रुपीज़ आएंगे, क्योंकि रुपीज़ ही तो फाइंड करनी थी कि क्या कॉस्ट बनेगी इसकी। सो वन हंड्रेड होल है रुपीज़ और three upon eight. So this is our answer. So answer is cost of six whole one upon two K G of apples is one zero two three upon eight rupees. ठीक है, so this is a question number nine.